लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए अयोध्या में राम मंदर के भूमी पूजन का रास्ता अब साफ हो गया है इलाहबाद हाइकोट ने राम मंदर निर्मान के लिए 5 अगस्त को प्रस्तावित भूमी पूजन के खिलाफ दाखिल याचिका को खारिज कर दिया है हाइकोट ने शुकरवार को सुनवाई के दोरान याचिका को खारीज किया है कोट ने अपने फैसले में कहा कि याचिका में उठाए गए सवाल सिर्फ अकल पनाओं के सहारे हैं याचिका में जो आशंग काई जिताई गई है उनका कोई आधार नहीं है कोट ने यह भी कहा कि मंदिर निर्मान ट्रस्ट और युपी सरकार को भूमी पूजन कारेकरम कोरोना गाइड लाइन का पालन करने के निर्देश दिये हैं दरसल, इलाहबाद हाई कोट में याचिका दायर कर कहा था कि अयोध्या में भूमी पूजन कारेक्रम के दोरान 300 लोग एकत्रित होंगे, यह कोरोना गाइड लाइन के खिलाफ है, याचिका के जरिये राम मंदिर भूमी पूजन के कारेक्रम पर रोक लगाने की मांग की गई ह जन्हित याचिका में ये भी कहा गया है कि अयोध्या में पांच अगस्त को प्रस्तावित कारेक्रम से कोरोना फैल सकता है, इसके चलते उत्ता प्रदेश सरकार केंद्र की गाइड लाइन में छूट नहीं दे सकती है, याचिका में उस आदेश का भी जिक्र किया गया था जिसके तहट बक्रीद पर सामुहिक नमाज अदा करने को मंजूरी नहीं दी गई। इसके पीछे सरकार ने हवाला दिया था कि सामुहिक नमाज से कोरोना फैलने का खत्रा है। बतादें कि PIL के तहट बताया गया था कि राम मंदर का भूमी पूजन कोरोना महामारी में अनलॉक दो उलंगन है। दिल्ली के पत्रकार साकेत गोखले ने हाई कोड में लेटर PIL के जरिये आचिकात दायर की थी।